आज हमें रोजगार के बारे में जानना है, तो स्टार्ट करते हैं। रोजगार वह आर्थिक क्रिया है जिसके अंतर्गत लोग दूसरों के लिए काम करते हैं तथा प्रतिफलस्वरूप पारिश्रमिक प्राप्त करते हैं। बहुत इजी है डिफिनेशन, इसे पढ़ लीजिए, समझ में आ जाएगा। रोजगार एक क्रिया है, किस प्रकार का? आर्थिक क्रिया। और इस रोजगार के अंतर्गत लोग दूसरों के लिए काम करते हैं, खुद के लिए नहीं, दूसरों के लिए काम करते हैं रोजगार में, और काम के बदले पारिश्रमिक मिलता है। पारिश्रमिक समझ रहे होंगे आप, मजदूरी, वेतन, ये सब जो होता है इसे पारिश्रमिक कहते हैं। अब विशेषता को देखते हैं। विशेषता में नंबर वन में है व्यक्तिगत सेवा। व्यक्तिगत सेवा में है रोजगार के अधीन कर्मचारी को स्वयं ही सेवा प्रदान करना पड़ता है, वह अपने बदले किसी अन्य व्यक्ति से सेवा नहीं करा सकता है। ये विशेषता है रोजगार का। अगर कोई व्यक्ति किसी कंपनी में कार्य कर रहा है तो वह व्यक्ति स्वयं ही सेवा प्रदान कर रहा है। ऐसा नहीं होता है कि अगर कोई व्यक्ति किसी कंपनी में काम करना चाहता है तो वह अपने बदले किसी दूसरे व्यक्ति से काम करवा ले, ऐसा नहीं होता है। रोजगार में खुद ही कार्य करना पड़ता है और जो कार्य करता है उसी को पारिश्रमिक मिलता है। रोजगार के अधीन जो भी कर्मचारी होंगे उसे स्वयं ही सेवा प्रदान करना पड़ता है। वह कर्मचारी जो है वह अपने बदले किसी अन्य व्यक्ति से सेवा प्रदान नहीं करा सकता है। अब आगे विशेषता नंबर टू देखते हैं। तो श्रम के बदले पारिश्रमिक, इसमें है रोजगार में श्रम के बदले पारिश्रमिक दिया जाता है। बहुत ही आसान है, इसे पढ़ लीजिए कि जो व्यक्ति श्रम करता है उन्हें श्रम के बदले पारिश्रमिक मिलता है। रोजगार में श्रम के बदले पारिश्रमिक दिया जाता है। इसके बाद है नंबर थ्री में दूसरों के लिए सेवा। इसमें है रोजगार दूसरों के लिए सेवा प्रदान करता है। मान लीजिए आपके पास कोई व्यक्ति रोजगार करता है, मतलब वो आपको सेवा दे रहा है, तो पता चल गया आपको कि रोजगार दूसरों के लिए सेवा प्रदान करता है। इसके बाद है नंबर फोर, नियोक्ता के निर्देशों का पालन। इसमें है रोजगार में कर्मचारी नियोक्ता के निर्देशों का पालन करता है तथा उन्हीं के अनुसार कार्य करता है। दोस्तों आप नियोक्ता को समझ रहे होंगे, जैसे कि आप रोजगार दे रहे हैं बहुत सारे लोग को, तो आप एक नियोक्ता हैं। रोजगार देने वाले को नियोक्ता कहते हैं क्योंकि वे बहुत से लोगों को नियुक्त किया है। तो रोजगार में जो होता है, जितने भी कर्मचारी होते हैं, मजदूर होते हैं, सब नियोक्ता का जो निर्देश होता है उस निर्देशों का पालन करता है और नियोक्ता के अनुसार ही कार्य करता है। इसके बाद है नंबर फाइव, इसमें है पूंजी की आवश्यकता नहीं। इसमें है पूंजी की आवश्यकता नहीं में है कि रोजगार में कर्मचारी के लिए पूंजी की विनियोजन की आवश्यकता नहीं होती है, समस्त पूंजी नियोक्ता की होती है। तो अगर कोई व्यक्ति किसी कंपनी में काम करने के लिए जाता है तो उसका कोई पूंजी नहीं होता है, वो पूंजी कंपनी वालों की होती है।
रोजगार करने वालों के नहीं। तो ये रोजगार है, इसमें जो जो भी कर्मचारी कार्य करते हैं उनके लिए पूंजी का विनियोजन की आवश्यकता नहीं होती है, किसी प्रकार का पूंजी का इन्वेस्ट नहीं होता है। जितने भी पूंजी होते हैं सारे पूंजी नियोक्ता जो मतलब जो नियुक्त करता है कंपनी में उसी का होता है। अब नंबर सिक्स देखते हैं, इसमें है जोखिम नहीं। जोखिम नहीं में है रोजगार में समस्त जोखिम नियोक्ता की होती है, कर्मचारी को कोई जोखिम नहीं उठानी होती है। दोस्तों मान लीजिए बिजनेस घाटे में जा रहा है तो जो भी जोखिम होंगे वो नियोक्ता के होंगे। कंपनी में काम करने वाले कर्मचारी का उस जोखिम से कोई मतलब नहीं है, कर्मचारी को कोई जोखिम नहीं उठानी होती है। ये सारे व्यवसाय की विशेषता थे, आप इसे चाहें तो लिख भी सकते हैं। मैं इससे पहले कई सारे क्वेश्चन का वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप उसे देख सकते हैं। मैं इसके बाद भी और कई सारे क्वेश्चन का वीडियो अपलोड करूँगा। आप ज़रूरी चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको सारे वीडियो मिल जाएँ। Thank you.